खबर उत्तरकाशी से आ रही है, जहां अचानक नदी का पानी युवक के गले तक आ गया। आप देख सकते हैं कि ये व्यक्ति दोनों हाथों से तैरकर खुद को बचाने की पूरी कोशिश भी कर रहा है। वीडियो में कुछ दूर तक ऐसा लगता है कि ये व्यक्ति पानी में तैर रहा है, लेकिन थोड़ी देर बाद सन्नाटा छा जाता है और युवक दिखाई नहीं देता। सूत्रों से मिली जानकारी के अनुसार वो पास के ही गांव का रहने वाला था। सूचना के बाद एसडीआरएफ की टीम ने अंधेरा होने तक गंगा भागीरथी में तलाशी और बचाव अभियान चलाया, लेकिन व्यक्ति का कहीं पता नहीं चला। एसडीआरएफ इंस्पेक्टर जगदम्बा प्रसाद ने बताया कि कल सुबह फिर से बचाव अभियान शुरू किया जाएगा। उत्तरकाशी से विनीत कंसवाल की रिपोर्ट।